सभी भक्तों को सीताराम जय बालाजी महाराज जाए bageshwar Dharm sarkar। अगर आपकी भी नींद सुबह तीन से पाँच के बीच खुलती है तो जान लीजिए ईश्वर देते हैं ये खास तीन संकेत। आप तो जानते ही होंगे कि पूरे दिन की भागदौड़ के बाद हमें रात को चैन की नींद आती है, लेकिन ऐसे में रात को कुछ लोगों की नींद एक समय पर टूट जाती है, जिससे वे हैरान रह जाते हैं कि आखिर ये क्यों हो रहा है। लेकिन बता दे कि हर रोज एक ही समय पे आंख का खुलना आपके जीवन में एक बदलाव का संकेत देते हैं, जिसको नजरअंदाज करना आपके लिए भरी पड़ सकता है। तो आज हम आपको इस आर्टिकल में बताएंगे कि आखिर रात में नींद खुलना आपके जीवन में किस बात का संकेत देते हैं। रात 9 से 11 के बीच नींद टूटना देते हैं ये संकेत। अगर रात को 9 से 11 के बीच आपकी नींद खुल जाती है या कोशिश के बाद भी आपको नींद नहीं आती तो ऐसे में ठंडे पानी से चेहरे को धोकर सकारात्मक मंत्रों का जाप करें। इस क्रिया को नियमित करने से आपको तनाव का छुटकारा मिलेगा और आप एक अच्छी नींद ले सकेंगे। रात 11 से 1 के बीच नींद खुलना देते हैं ये संकेत। अगर रात्रि में 11 से 1 के बीच अचानक सोते हुए उठ जाते हैं या फिर आपका मन इधर उधर भटक रहा है तो आप हो सके उतना खुद पर भरोसा रखें। सोने से पहले नेगेटिव चीजों को निकाल दें, ये समस्याएं आपके पित्ताशय को प्रभावित कर सकती है। रात 12 से 2 के बीच नींद खुलना देते हैं ये संकेत। अगर रात्रि के इस समय के दौरान आपकी नींद खुलती है तो इसका मतलब कोई अनजान शक्ति आपके आसपास रहकर संपर्क करने की कोशिश कर रही है, जो आपके जीवन के उद्देश्यों के प्रति जागरूक कर रही है। इससे आपकी जान को खतरा हो सकता है। रात एक से तीन के बीच नींद खुलना देते हैं ये संकेत। रात्रि एक से तीन बजे के बीच नींद खुले तो यह व्यक्ति के गुस्से की ओर संकेत करता है। इस समस्या के निदान के लिए आप ठंडा पानी पी ले। इस समस्या से निपटने के लिए आप सोने से पहले हाथ पैर धो लें। ऐसा करने से आपको सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। रात तीन बजे नींद खुलना देते हैं ये संकेत। यदि आपकी नींद तीन बजे अचानक खुलती है तो इसका मतलब सृष्टि व दिव्य शक्ति चाहती है कि आप उठे और अपने इष्टदेव की आराधना करें। आप परमात्मा का जाप करें, क्योंकि काफी शक्तियां आपका इंतजार कर रही है जो आपको मिल सकती है। रात तीन बजे से पाँच बजे नींद खुलना देते हैं ये संकेत। अगर आपकी नींद इस समय के बीच नींद खुलती है तो इसका मतलब कोई अनजान शक्ति आपसे संपर्क करने कोशिश कर रही है।
जो आपके जीवन के प्रति जागरूक है। सुबह पाँच बजे से सात बजे नींद खुलना देते हैं ये संकेत। यदि इस समय के बीच आपकी नींद खुलती है तो कोई चीज आपको भावनात्मक रूप से रोकती है। इस दौरान जगने वाले लोग बेहद इमोशनली रूप से कमजोर माने जाते हैं। ऐसे में उन्हें ध्यान क्रिया करना आवश्यक है।